नमस्कार सभी दोस्तों को। तो चलिए SmArt Gk global में आप सबों का स्वागत है। झारखंड jssc cgl की ओर से एक अपडेट आया हुआ है। तो इसमें देखिए दोस्तों आगे क्या है। झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 और इसका सूचना संख्या जो है 14 है और दिनांक जो है 16 नवंबर 2022 को आया हुआ है दोस्तों। तो इसमें आगे आप लोगों को दिखाते हैं क्या है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 के अंतर्गत वैध आवेदकों द्वारा अपरिहार्य कारणवश अद्यतन फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड किया जाना अनिवार्य है। इसमें कह रहा है दोस्तों अद्यतन फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड किया जाना अनिवार्य है, मतलब आगे का फोटो और सिग्नेचर नहीं चलेगा, फिर से फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होगा। उक्त के नियमित संबंधित अभ्यर्थियों को निम्नतः दिशा निर्देश जारी किया जाता है। फोटो एवं हस्ताक्षर पुनः अपलोड करने हेतु वैसे अभ्यर्थी ही पात्र होंगे जिनकी अभ्यर्थिता रद्द नहीं की गई है। जो अभ्यर्थिता की जो अभ्यर्थी का एप्लीकेशन रद्द हो चुका है उनका फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं किया जाएगा। संबंधित परीक्षा की आवश्यक सूचना जो है संख्या तेरह द्वारा जिनकी अभ्यर्थिता आयोग पुनः बहाल की गई है। फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड के लिए देखिए दोस्तों समय दिया हुआ है 18 नवंबर 2022 से दिनांक 2 दिसंबर 2022 की मध्यरात्रि तक आप लोग फोटो और सिग्नेचर www.jssc.nic.in पर लिंक पर कर सकते हैं। तो आगे देखिए दोस्तों क्या है। उपर्युक्त उल्लेखित लिंक पर जाकर लॉगिन करने के क्रम में अभ्यर्थी के आवेदन पत्र में पूर्व में प्रविष्ट मोबाइल संख्या एवं ईमेल आईडी प्राप्त होने वाले ओटीपी के माध्यम से लॉगिन किया जा सकेगा। लॉगिन के पश्चात अभ्यर्थी फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने से पूर्व आवेदन संख्या के साथ अनिवार्य रूप से नए पासवर्ड का निर्माण किया जाना सुनिश्चित है। और नए पासवर्ड के माध्यम से लॉगिन करने के पश्चात अभ्यर्थियों द्वारा स्कैन किया हुआ अद्यतन फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड किया जाना अनिवार्य होगा। एक बार फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने के पश्चात उक्त में परिवर्तन या शोधन संशोधन नहीं कर सकते हैं। अतः आप अपने अपलोड किए गए फोटो एवं हस्ताक्षर से संतुष्ट हैं तो आवेदन पत्र को समर्पित कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट ले लें। इसे भविष्य के लिए अपने पास सुरक्षित रखें। अभ्यर्थी फोटो एवं हस्ताक्षर छोड़कर अपने द्वारा पूर्व में आवेदन पत्र की प्रविष्टियाँ को देख लें, किंतु उक्त प्रविष्टियों में संशोधन करने की सक्षम नहीं होंगे। चलिए दोस्तों, इतना ही जानकारी था। आगे जो है, अभ्यर्थियों द्वारा अद्यतन फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं किए जाने की अवस्था में संबंधित अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता जो है रद्द की जा सकती है तथा उक्त परिप्रेक्ष्य में उन्हें परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्रवेश पत्र निर्गत नहीं किया जाएगा। देखिए दोस्तों, साफ साफ लिखा हुआ है कि आप लोगों को फोटो ही और सिग्नेचर जो है फिर से अपलोड करना ही होगा, और ऐसे नहीं करते हैं तो आप लोगों की अभ्यर्थता जो है रद्द कर दिया जाएगा, प्रवेश पत्र नहीं मिलेगा। निर्धारण तिथि के पश्चात फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने हेतु अभ्यर्थियों द्वारा तिथि विस्तारित करने की समर्पित आवेदनों पर आवेग आयोग द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। और ये भी कहा गया है दोस्तों कि समय पर ही आप अपना फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करें। चलिए धन्यवाद। आप लोगों का मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।